एक तमाचेने जिबराणडार की जिंदगी जो है तबदील की सयासत में मेरी कलाई बड़ी मजबूत है जी आप गुड फोर आप देख लिए आप गुड फोर आप तो ये दो चमाटे में उसके भी मार सकता था बट मेरे गर के तेहजीब मुझे सीके है मुझे पता है आप उसके गर गए थे कल जी शुकूर है बच गए आप गाल दिखाव ना आपके मिमारा होगा एक दो नहीं नहीं तो बच गए शुकूराने की दो नमाजे पड़ो ओड़ो और बच गए मैं एक बात बोलू Who are you नहीं पूछना Because nowadays who are you is a गाली मैंतलब गुना किया मैंने पढ़ाई की क्या 16 साल का बच्चा मुझे वोट कर सकता है नहीं कर सकता है तो फिर मैं बेवकूफ हूँ के मैं उसको वोट माँगूगा तो जब आपको यह तमाचा पढ़ा मैं इस बेटे को प्यार किया है मैं गांदर बल्कि Travel की ओवाम को कहता हूँ āवाम फैसला भाउ फैसला बैलेटबाक्स में होगा गाम घमर कमीर का यूज सीधे पारल्लिमेंट में बोलेगा पवाज़ उतनर गरौके सिंद नाले की बात भी नाजरे मोतरम जिस तरीके से आप ये बात बहुत भी जानते हैं कि कल एक इंसिडेंट जो है एक वीडियो जो है सोशल मीडिया पे आग की तरह वाइरल हो गया जो की वस्ती कश्मीर के जिला गांदर बिल में एक वाक्या जो है पेश आया जहां पे डिडी सी मिंबर वाकूरा जिनाब अश्रव अमद गनाई और उसने जिबरान डार जो के आमादी पार्टी का कारकुन है और साथी साथ सोशल एक्टिविस्ट भी है और ये बात भी हम आपको बताता ही चले के कल रात देड़ गए आमादी पार्टी की तरफ से एक प्रेस नोर जो है जारी किया जाता है कि पार्टी का कोई विजिट नहीं था वहाँ पे तो आज इन से मजीद बात करने की कोशिश करेंगे जिस तरीके से हमने कल अश्रव गनाई साब से भी बात की जो कि डीडी सी वाकूरा है और उन्हों ने भी अपनी राय जो है वहाँ पे रखी क्या आखिर वहाँ पे मा बहुत बहुत शुक्रिया तो सर ये बताये खासकर जो वाका वस्टी कश्पीर के जिला गंदर बल्कि गुजहमा इलाक में पेश आया उस सवाले से बताएगा कि वहाँ असल में वाक्या जो है हुआ क्या था जिस तरीके से हमने भी डीडी सी से बात की तो उसने बताये कि वीडियो जो है उससे पहले कुछी तू-तू में हुआ जिसकी वजह से वो थपड़ भी मतलब देखो वह अपने आपको बचाने के लिए आप कुछ भी बोलेगा धर इस फूल वीडियो बिकॉस जब भी मैं कहीं पर भी जाता हूं जी एवरीडी रिकॉर्ड्स मैं वीडिय मैं कहता हूं कि आज बन फिफ्टी सेवन लगा के एंकुईरी बिठाओ जांच कमीटी बनाओ और वो सारे वीडियो देखो मैंने अगर कहीं पर हिंदुस्तान के आईन के खिलाफ बात की हो हिंदुस्तान के आईन के दाएरे से बाहर बात की हो या कोई डेडियो ग्रिटरी कि रिवाग किया हो आप मुझे कारवाई कीजिए तो तुड़ा बूत आप बता सकते हैं कि वहां पर असले मामला पेश क्या आया मामला कुछ नहीं ऐसा वैसा हुआ देखिए सिंपल मैं एक प्रोटेक्टिव परसन हूं I have a security मेरे PSO ने कल रात कोई सिगनल दिया था गांदरबल से सिगनल मिलता है वाकुरा जाने का जब मैं वाकुरा की तरफ रवाना होता हूं मेरा PSO लोकल थाना शादीपुरा को कॉल करता है और उनको कहता है कि जबरान साब को ग्राउंड में आना है आप अपना security बेजिए ठीक है तो एस चो वहां पे आते हैं डियो उ वहां पे मेरा जो विजट है वो लीगल विजट है को ऑगर मैं लीगली वहां पे आया हूं हो ऑव एलीगली ही केम डियर क्या अगर अगर मैं suppose कोई रैली करेंगे फारोग साथ suppose रैली लाल चोक पे करेंगे और मैं PCR गांदल को फोन करूँगा कि मुझे भी लाल चोक पे रैली करनी है तो मुझे एलव नहीं किया जाएगा क्योंकि एक जगा पे दो लोग को एलव लेकिन उसका भी यह कहना है कि मुझे वहां इनवाइट किया किया इनवाइट एक बात है इनविटेशन और अलावि में दूसरी बात है आपको लोकल पुली स्टेशन को कंफर्म करना है वो रेजिस्टर करवाना है कि मैं वहां आ रहा हूं क्यूंकि उसके साथ जो सक्योर्टी कश्मीर की सक्योरिटी है अगर कलको उन विजिट होता तो कोई भी सेक्योरिटी वाला वहां पर नहीं आता और मेरे पीएसो को भी टर्मिनेट किया जाता अगर हम इलीगली विजिट करते हैं जब भी मैं कहीं जाता हूं हम यही चीज देखते है कि अगर दो-तीन गाओं का विजिट है इसके बाउंडरी के बाहर म जो है चीर पर देखते हैं मेरा हक है वोट मांगना मैं सियासत में वोट मांगना नहीं आया हूं मैं कोई छोड़ी चुपे कोई NGO का काम नहीं कर रहा हूं लेकिन यह भी इल्जाबात आप पर आयद किये जाते है कि आप कमसिन उमर के जो बच्चे है वहां उनको वोट होगा आप अंदाजा लगाए ना वो वो अनपड़ इनसां कितनी बेवकुफ हो वाली बात करता है सपोस्पोस यहां पे मेरे सामने 16 साल का बच्चा बैठा है मैं बाइस से वोट क्यू मांगो लॉजिक एक लॉजिक है इसका वोट तो पाली नहीं होगा ना इमसू वोट म मैं तो बात नहीं प्योर से मेरे वो और के साथी में घिलनी चाहिए ती मेरे भाई मैं अगर कहीं शादी में भी जाउँगा अगर मैं सो-दो 100 लोग या कार्द काम तो गांャदर ना करते हैं यहां models अगर आपको मैं बोल रहा हूं की एक पॉलिटिशन के लिए वोटर हो ना? नहीं, वो तो वो तो सही बात है, लेकिन अलग बात है, आप मुझे वोट करोगे, नहीं वो अलग बात है, अगर आपको मैं बोल रहा हूं कि स्वेल भाई, मेरा काम अगर पसंद आया, मुझे वोट करना, तो कौन सा जूर मैं बता हूं, किस दारा में लिखा है, किस IPC में लिखा है, नहीं, वो तो है, अंडर आर्टिकल 19, 1A, freedom of right, freedom of supreme, हर किसी को है, मैं कहां रहता हूं, मैं कहां रहता हूं, मैं कहां रहता हूं, मैं क तो फिर, मैं तो दिन रात वोट ही मांग रहा हूं, मैं देखो, मैं दो चीज़ मांगता हूं, अपनी अवाम से, दुआ, और वोट, जब लोग वोट देंगे, तभी मैं पारलिमेट में जाओंगा, तभी मैं लोगों का काम करूंगा, जब वो डीडीसी बना, सुचता गा तो यूए के बहू झाला हूं, वोट यह नहीं है। अवाम कि दो के महरता हूं, जाहिसे पन्कीन को पनीता ही, तो जब वहां की अवाम ने उसको एक्षेप्ट नहीं किया, तो मुझे थपड कैसे मार सकता है। अवाम ने नीग यह बन यह जया हूं, ने जिब जब लंस को अवाम पर कोई ब्लेम नहीं है अच्छे गांदर बाइस बार मुझे ऐसा लगा कि मेरा खुद का गार है बाइस बार मुझे ऐसा लगा कि मैं शहर का नहीं हूँ तो जब आप वहाँ पर आई तो आप चेयर पर सीजी क्यों नहीं बैठा था और उसके बाद एस्चो साब आए मैंने स्चो साब को ग्रीट किया और मेरे यही बात स्चो साब को बोली कि स्चो साब जो भी यह बच्चे है इनसे इंपुट्स लिया करिए कि कौन ड्रग करता है कौन नहीं करता है और अगर कोई बच्चा ड्रग करता है उस पर कारवाई की जाए और अगर कोई बचा उसको देख भाया ड्रग करते ह। और वह इसे चूको नहीं बोलेगा, तो महरबानी करके मुझे ऐसे वोट नहीं चाहिए जो यह क्राइम करेंगे। मजे उन छोरों का उन ड्रगिस्ट का वोट नहीं चाहिए. अगर वो अवाम को खराब करने के लिए, मुझे वोट हराम है, दो चीज होते हैं, हलाल और हराम, मेरे लिए वो, मैं आज भी आपके कैमरा पर बोलता है, अगर कोई ड्रग कर रहा है, या ड्रग को बेच रहा है, या ड्रग को प्रमोट कर रहा है, वो लोग मेरे वोटर ना बने, चाहे हो मुझे कितना भी प्यार करते हो, वो लोग मुझे वोट ना करें, एस चो साब को यही बात बोली, और बच्चे मेरे पास आये बोला, जिपरान भाई हमारे पस गोल पोस्ट नहीं है, तो मैंने सोचा कि मैं दो चार कंपनी से बात करूँ स्पोर्ट्स वालों से क्योंकि ग्रेट स्पोर्ट्स के साथ मेरा बहुत अच्छा राविता है, जो आप बैट्स बनाते हैं इन्टरनेशल, तो मैंने सोचा मैं उनको बोलके गोल पोस्ट बनवाऊ इन लोगों के लिए, और एक वाटर कैम पर लगाऊं, क्योंकि बहुत जगाओं पर मैंने ग्रा मैं चाहे सोचल इविंट में आओ, मैं चाहे शादी में जाओ, मैं चाहे साड़क पे जाओ, वेरेवर आई गो, ताट इस पॉलिटिक्स, जहां एक सियास्ट, पहले अब यह भी करिए कि आप आमाधी पार्टी के, यूथ प्रेजेंट सेंट्रल कश्मीर है, आप क्या तो पार्टी का आफिशल प्रोग्रम जलसा होता है, तो कोई जलसा था, मैं इंटवज़िली इवाइट था, लेकि मैं कोहन हूँ, आमाधी पार्टी का यूथ प्रिजेंट, मैं इंटुज़िली मेरे साथ कोई डिस्ट्रिड प्रेजेंट नहीं था, और बाकिन लोग नही आप जुब उन्हें दे कि प्रयस्तोट विजला हुआ है उन्हें कि हमारे यूथ प्रिजिटेंट के साथ हमला हुआ है उन्हें निड़ा है इस के अच्छ को कॉल किया और उसके बाद उनके यहां से लेटर जा रही मैं लेटर भी आपको बेज़ दो गा तो जब उससे वहु क्यों वहां विमारा उससे आपको तमाचा बहुखला हट वह क्यों इतना वाही लेट हो गए वही बात है कि जबरान को सरीनेगर से बिलाया गया एस चीफ गेस्ट मुझे वाकुरा वालो ने फॉर्ण ने किया अब मैं क्या कर अच्छा बैं आपको बड़ा मज़िदार किस्ता सोना हूंगा मैं जब वाकुरा आ रहा था रस्ते में एक जगा आती है बटवनी तो उस ताइम क्या फीला है तो देखे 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 यह सवाल आपको किसी ने अभी तक नहीं किया तो जब आपको यह तमाचा पढ़ा तो दिल में क्या है उसने यह एक कश्मीर की सियासत में बढ़ाव का तमाचा था और वो हो गया This is the beginning of new politics This is the beginning of new era This is the beginning of Jammu Kashmir's youth अब हकूमत Jammu Kashmir की youth के हाथ में आयेगी This is the time to change Now people got What is good, what is bad What is educated, what is uneducated 25 ऐस deaga एक मेकानिकल इंजिनियर, देखिए, मेरी कलाईयों में, I have also done gym, मेरी कलाईय बड़ी मजबूत है, I have a good four, आप, आप, I have a good four, आप, तो ये दो चमाटे में उसके भी मार सकता था, बट, मेरे गर के तहजीब, मुझे सीख के है, मुझे पता है, how I have to do, तंस, तंस काशी मैंने उमर साब पे भी की है, फारुक साब पे भी की है, बहुत टाइम मैं, अब भी मैं गांदर बजाओ, मियालताब साब भी की है, लेकिन, ये, ये, इस से समझ आता है, what are veteran politicians are, and what are just a DDC क्योंकि वो कभी हमला नहीं करेंगे, आगर ऊढ़ी फारुक सा बढ़ फारुक सा बागवा, पैस्वातर है, बॉल रहती है, कोई मेरे बारे बोले काहा हा है, अच्छा बोले का अच्छी बात है, फारुक सामने अगर में मैं आशा काम करती है, मैं इस इलतिजाग जी को भी मैसेज करता हूं कि she is doing very good your mother appreciate कर तो इसमें क्या गलत बात है आप तो एक और वीडियो हमने देखा कि मेर मुश्टाक official एक बंदा है वो social media पे भी काफी ज्यादा वाइरल रहता है तो उसने भी एक वीडियो में बता है कि अगर यह हुआ है यह incident जो है उस यह बात अब जम्मो कश्विर की अवाम की है माफी तो कबोल नहीं होगी अब सीधे कोट बलवाल जाना चाहिए उसको या पबलिक सेफटी एक्ट के अंडर वो बुक होना चाहिए सिंपल बात है गलती देखे अगर मैंने उसको आज माफ किया यह तो वही बात होगी ने सा अब काल को उसी बंदे से जब तुम सवाल पुछोगे तुमने अपने महले में काम नहीं किया उत्तुमें चाको मारेगा अब लेटर लिखो जेंड के सिक्योरिटी को आपको से क्योर्टी मिलनी चाहिए तब जाके ऐसे लोगों से सवाल पुछा करो आप उसके घर गए थे जी शुकर है बच गए अब गाल दिखाओ ना आपके मिमारा होगा एक दो नहीं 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 तुम भी उससे गलत सवाल पूछोगे और प्लीज एक बात बोलू को आर यू नहीं पूछना को आप जब भी किसी से सवाल पूछे मैं पबलिक को भी बोलता हूं महरबानी करके हाथ जोड़के किसी को क्योंकि अगर आप वार यू बोलोगे तो एस पर डीडीसी वाकुरा ये गाली है है ना वहीं कहर रहा है अब जिस अंदाजे को इस बंदे को यह नहीं पता हूँ आर यू गाली देए हूँ आर यू बोलता है कि तुम कौन हो मैं नहीं जानता तुम्हें तो खुद करन अल्ला मैंने सुभा उससे फोन पर बात की है कि विल गिविम फ्री अडिमिशन है कि दाट इस ट्रू और यू अप्रोड दाट वीडियो वो उसको वहां पर लगते है कम से कम साढ़े बारा हाजार रुपे कोर्स के बट उसके लिए फ्री है ताग उन गुस्तना हूँ इसके तो सार के उपर जाएगा यह तो मुझे लगता है उदर भी कुछ का ऐसा ऐसा करेंगा मुझे क्यू बोला डी साब ने हुआ अगर डी साब को भी बैठे होंगे और यह अचानक से आएगा और नहीं पता होगी किसी गोई डीडीसी मेंबर है तो डी साब सवाल क्या प इसके पुछ रहा है तो इसको भी बोला था है इतना तो आना चाहिए था यू इसको भी बताएगा खासकर गांदरबल के लोगों की साथ जो कुछ नाराजगी मत हैं लव यू पिछली बार भी जब हमने आप वह हम हमें जब आपने तब ही देखा आपने जस्ट सड़क पे मुझसे मुलाकात की पूरा गांदरबल जमा हो गया और गांदरबल के ही लोग थे जोने बोला जिबरान भाई के लिए अपनी जान और खून दे देंगे तो नाराजगी आज तो मत है मैं आज भी कहता हूँ सुबा चंदर बोस्ते बोला तुम मुझे खून दे दो मैं तो अब आप क्या चाहते है अखिर पे फैसला फैसला कोट का फैसला अभी मेरा वकील है आफ तान करिमिनल लॉयर ही इस गोइंग तो फाइल दे केस अंडर आल आईपीस तो ही इस गोइंग तो कल से अप उदास थोड़ा बहुत लग रहे हैं देखू उदासी दिल तो किस की दुकान का फीता काटता है किस मैच में चीफ गेस्ट बनना है अरे गांदर बल की अवाम ने इस बेटे को प्यार किया है मैं गांदर बल की अवाम को कहता हूं फैसला अब बैलेड बॉक्स में होगा फैसला आने वाले पारलिमेंट के एलेक्शन में होगा अब जम्म मेरा समझ नहीं आरा तो आखिर पर हम यह कह सकते है कि एक तमाच ने पूरी जिन्दगी बदल डाली जिवरान डार की मुझे लगता है बहतर कर दी स्यासत में पूरी जिन्दगी जो है बदल डाली बदल डाली इससे चेंज मैं तो कहता हूँ हर सियासत जान को ऐसे लोगों उसे एक थपड जुरूर खाना चाहिए क्या हो आई तम सही हाँ डीडीजी के साथ ही मैं तो उसको शुक्रिया आदा कर रहा हूँ उस थपड माना ना अच्छी बात है हम और कहरा है कि मैं इसके बाप के समाना भर दूसरी वीडियो में कहरा चेंखा रहा है अब बाई मतलब कल को बोल सकता है मैं आपका बचा हूँ और कुछ भी بोल सकता है लेकिन उस ने यह भी बता है कि जब मैंने उसको तमाचा मारा तो मेरा अल्ला चांटा है जब मैं कहां गवाई लूँ उसके लिए तो फिर उसको उपर जाना पड़ेगा अब मैं गवाई किस के पास लो मैं तो कोट से ही लोगा ना मेरा वकील केस दगरेगा अगर आज वो माफी मांगी का या 80,000,000 कश्मीर के वासियों से माफी मांगे जहां पर लोग बोले ये लोगों तक है लोग बताए लोग जो बोलेंगे वोही होगा शर्मिंदा है कल भी उसने बताए कि मैं इस पर शर्मिंदा हूँ किस बात वो तो उसने तो मैं आपको आज इक बाह बता हूँ वो बंदा कल बोल रहा है कि मैं पाकिस्तान से आया हूँ उसने मेरी आइडिनिटिफिकेशन पे दाग लगाया हाव एकन ब्लेम मी आया वे इंडियन पास्पोर्ट शायद उसके बस पास्पोर्ट ना हो आप उसकी वेरिफिकेशन करो वो कहां से पास्पोर्ट मेरा लिया आ अंदर से लिया आना पास्पोर्ट मामा को बोलो आप बोलो पास्पोर्ट लाओ मैं आपको पास्पोर्ट दिखाऊंगा अपकरा उसने मेरी identification पे कैसे लाया उसने कल लिखा है कि ये बंदा पाकिस्तान से आया है अरे बेशरम आदमी मैं हिंदुस्तान का नागरिक हूं मैं हिंदुस्तान के आइन के अंदर election लटने वाला हूं तो किस तरह से मैं election commission of India के voter list में इजाफ़ा करने जा रहा हूं अभी तक 20% होते थे हालात खराब होते थे अब 80% होंगे मैं तक तो 100% होने चाहिए लेकि उस बंदे ने कल ये कहा कि मैं पाकिस्तान का हूं मुझे बताईए मैं पाकिस्तान का हूं क्या मैं आपको passport दिखाओंगा जरा passport देना लाओ इधर सारे मैं दिखाता हूं मैं Republic of India मैं पाकिस्तान का नहीं हूं I'm not from Pakistan उसने कैसे allegate किया मुझे पाकिस्तानी है क्या वो क्या create करना चाहता है मैं स्यास्ती जंग लटने वाला हूं ये देखो इस इस माइ पासपोर्ट इस माइ इंडियन पासपोर्ट आप उसका चेक करो कहा का है उसकी हिस्ट्री निकालो वो कहा का है तो at the end of the day मैं आपने भकीर से बोल रहा हूं वो आटिया फाइल करे तो लोकल ठाने में SSP साब के ए दीछी साब में और देखे कि उसका रिकार्ड क्या है वो कहा का है क्या उसके वास वालीड पासपोर्ट है ने अगर है वो जांच की जाए कैसे मिला जमारे जम्मो कश्मीर के बच्चों को अगर परचपर्चा है कुछ है उनको पासपोर्ट नहीं मिल रहा है इस टाइम उसपर झत है कि मतलब कुछ activities है तो इसका चेक को पासपोर्ट है के ड़ी मेरा तो यह तेखो, यह यह वीजा भी लगा ład मैं पाँपरइन हुए बिचल्शा अवे मेरा वीजा लगा हुआ है तो आपनी सची मेरा भी के लिफ उठ्र हमेrest मेसेज वुद लाइ तो पीपल लफ जिम्मो एंट किशमीर शांत बैठिये मैं जुडिश्टिरी के तरीके से लड़ूंगा अपना हक मांगने के लिए जब हक नहीं मिलेगा मैं जरूर अवाम से मदद मांगूगा कि मुझे हक दिलाया मुझे जस्टिस दिलाओ जले सर्बात करने के लिए बहुत बहुत शूरी है